PFMS पर नई लिमिट आ चुकी है। अगर आप नई लिमिट चेक करना चाहते हैं तो सबसे आसान सा तरीका है, आप अपनी डाटा ऑपरेटर आईडी को लॉगिन कीजिए। यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करते हैं, एक्सपेंडिचर्स पर क्लिक करिए, उसके बाद एड न्यू पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर आ जाने के बाद अपना बैंक अकाउंट सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे ही आप बैंक अकाउंट सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आपकी जो भी न्यू लिमिट आई होगी, क्योंकि आप पहले से खर्च कर चुके होंगे, जीरो हो गया होगा, लेकिन आगे से जो भी अमाउंट बढ़ा हुआ होगा वो यहाँ पर शो कर जाएगा टोटल अवेलेबल अमाउंट में। ठीक है, तो ये किस किस का अमाउंट आया है तो समझ लीजिएगा। सबसे पहले तो जो अमाउंट आया है यहाँ पर शिक्षक संकुल मीटिंग का बाईस सौ पचास रुपया, शिक्षक sankul TLM तीन हज़ार रुपया, उसके बाद आउट ऑफ स्कूल पाँच सौ पैंतीस प्रति छात्र के हिसाब से अगर आपके विद्यालय में आउट ऑफ स्कूल के बच्चा है तो, और एसएमसी सदस्य के ट्रेनिंग हेतु तेरह सौ रुपया आया है। इस पोर्टल पर डाटा ऑपरेटर आईडी लॉगिन करने का मतलब ये था कि इनके कंपोनेंट आप कैसे सिलेक्ट करेंगे, तो आइए वो सिलेक्ट करके बता दें। नीचे स्क्रॉल करते जब आप एक्सपेंडिचर बनाते हैं तो कंपोनेंट सेलेक्ट करना होता है, तो बारी बारी से सभी के बता देते हैं। तो ब्लू कलर पर क्लिक करेंगे, सिलेक्ट स्कीम कंपोनेंट, इस तरह से न्यू बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ समग्र शिक्षा प्लस पर क्लिक करेंगे और यहाँ देखेंगे एलिमेंट्री एजुकेशन के सामने प्लस है, इस पर क्लिक करेंगे। सबसे पहले समझ लीजिए जो एसएमसी सदस्यों के ट्रेनिंग हेतु तेरह सौ रुपया आया है, उसका component code है F point zero one point one zero. यहाँ पर क्लियर दिख रहा होगा training of SMC oblique SMDC elementary. ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर जो आउट ऑफ स्कूल बच्चों का पाँच सौ पैंतीस रुपया प्रति छात्र आया है, उसके लिए यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करते हैं। यहाँ पर देखेंगे नीचे special training for age appropriate admission of out of school children, इस प्लस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखेंगे कई सारे कंपोनेंट्स ओपन हो जाएंगे। तो अभी जो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है वो है F point zero one point zero eight point zero one special training for O O S C, मतलब out of school students non residential fresh, ध्यान रखिएगा ये सिलेक्ट करना है। अब उसके बाद चलते हैं शिक्षक sankul TLM का जो तीन हज़ार रुपया है उसका कहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, नीचे यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे। यहाँ पर देखेंगे मिलेगा आपको एकेडमिक सपोर्ट थ्रू बीआरसी और क्यूआरसी और सीआरसी, इस प्लस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आएगा प्रोविजन फॉर सीआरसीज, इस प्लस पर क्लिक करेंगे। तो सबसे पहले जो तीन हज़ार रुपया आया है शिक्षक sankul TLM का तीन हज़ार रुपया, उसके लिए आपको सिलेक्ट करना है mobility support for CRC, CRC mentoring of school in teachers, F point zero one point two three point zero two point zero one. ठीक है, ये है। उसके बाद वहीं पर बाईस सौ पचास रुपया जो आया है शिक्षक संकुल मीटिंग्स जो ही है उनके लिए, तो उसका component code रहने वाला है ग्रांट मीटिंग टीए के through F point zero one point two three point zero two point zero two, इस तरह से। तो यहाँ पर क्लियर देख सकते हैं और एक्सपेंडिचर आप जैसे बनाते थे वैसे ही बना लीजिएगा। अब बात यह आती है कि जो शिक्षक संकुल का मीटिंग का अलग कंपोनेंट है और sankul TLM का अलग कंपोनेंट है, तो इनके अलग अलग एक्सपेंडिचर बनेंगे और यह अमाउंट संकुल टीचर के खाते में जाएगा, चाहे वो असिस्टेंट टीचर हो या हेड टीचर हो, वो विद्यालय में संकुल टीचर होना चाहिए, उसी के अकाउंट में जाएगा, हो जाएंगे। वहीं पर एसएमसी सदस्यों के प्रशिक्षण हेतु जो तेरह सौ रुपया है वो हेड टीचर के अकाउंट में आप ले सकते हैं, चाहे उस टीचर के अकाउंट में लीजिए जिसने एसएमसी सदस्यों का प्रशिक्षण कराया हो या जिसने प्रबंध वगैरह देखा हो, उसके अकाउंट में आप ले लीजिएगा। तो इस तरह से तीन एक्सपेंडिचर हो जाएंगे, अलग अलग बनेंगे, component code अलग अलग इसलिए। और अगर किसी के विद्यालय में आउट ऑफ स्कूल बच्चे नहीं है तो वो धनराशि जो आई है पर बच्चे के हिसाब से वो लेफ्ट कर दे, इसी में छोड़ दे, जिसके में है वो निकाल ले। आउट ऑफ स्कूल बच्चों के लिए TLM लिया जाएगा वो किसी शॉप से लिया जाएगा। क्या रहने वाला है TLM के लिए, क्या क्या सामग्री आनी है वो नेक्स्ट वीडियो में बता देंगे। और किसके नाम एक्सपेंडिचर बनना है तो जिस शॉप से आप लेंगे तो आउट ऑफ स्कूल बच्चों के लिए TLM का उसी शॉपकीपर के नाम से जो वेंडर बनाया होगा आपने एक्सपेंडिचर बनाया जाएगा, पीपीए जनरेट हो जाएगा।